अब देखो गवर्नर जनरल की काउंसिल में कुछ मेंबर्स हैं, ये कोवेनेंटेड सर्वेंट्स होने चाहिए। कोवेनेंटेड सर्वेंट का मतलब, कोवेनेंट का मतलब होता है कि एग्रीमेंट होता है। कोवेनेंट का मतलब बेसिकली एक एग्रीमेंट होता है। ये सिर्फ उनसे भरवाया जाता था जो सीनियर सर्विसेज में होते थे। जैसे आज ias ips कह लो, तो ये कोवेनेंटेड मेंबर्स होते, तो इनमें से ही चुने जाएंगे। क्यों? क्योंकि इनको इंडिया में काम करने का अनुभव है। क्यों? क्योंकि इनको इंडिया का सोसाइटी के बारे में पता है, इनको इंडिया के कल्चर के बारे में पता है, इनको इंडिया की साइकोलॉजी के बारे में पता है, इनको इंडिया में कब रिएक्शन होगा कब रिएक्शन नहीं होगा ये पता है, इनको पता है कि जनता कब विद्रोह कर देगी ये पता है। अमेरिका जैसे हालात नहीं होंगे, क्योंकि यदि मान लो ब्रिटेन से किसी बहुत एक्सपीरियंस्ड बंदे को यहां पर भेज दिया गया कि जाओ गवर्नर जनरल के काउंसिल में काम करो, उसको ब्रिटेन की सोसाइटी पता है, इकोनॉमी पता है, कल्चर पता है, साइकोलॉजी पता है, सोशल फैब्रिक पता है। इंडिया में आकर के वो किसी को भी कह देगा hi how do you lady, हाथ मिलाकर किसी महिला कहे hi how do you do lady, तो बगल वाला यहां से ऐसे आएगा, चट से चप्पल लेकर पे उसको, ये हमारे गांव की लड़कियों के साथ ऐसा बोल रहे हो तुम। वो तो अपने हिसाब से ठीक कर रहा है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि उसको वहां पर ऐसे ही कल्चर था। यहां पर तो लतियाया जाएगा, है ऐसा कि नहीं है? और मारे अलग से जाएंगे, वो घसीटे ज्यादा जाएंगे। तो भाई जो यहां पर नौकरी करते करते एकदम एक्सपीरियंस्ड हो गए हैं उनको ही इसमें रखो तो बेहतर होगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? नहीं तो यदि रिएक्शन होगा तो यहां पर भी वो आजादी का शंखनाद हो जाएगा जो यूएसए में हुआ। बहुत चालू थे ये लोग, मक्कार अंग्रेज, ये मक्कारी की पराकाष्ठा है। लेकिन मैं हमेशा कहता हूं हम लोग कमजोर अपनी गलतियों से थे। हम अपने आप को जातियों में बांट करके ऊंचा नीचा करने लगे तो हम में आपस में ही एकता नहीं थी। है ऐसा कि नहीं है? हम एक दूसरे को सपोर्ट करने के लिए खड़े नहीं होते थे, इसलिए परेशानी थी। हम सब संगठित होकर काम नहीं कर पाते थे, इसलिए परेशानी थी। नहीं तो ससुर ये मुट्ठी भर आए थे, मतलब हजार पांच सौ लोग घेर घार कर इनको वहीं कुचल कुचल के भेज देते तो क्या फर्क पड़ता। लेकिन बहुत मक्कार थे ये सब, मतलब तुरंत घुटनों के बल बैठ कर कहते थे your honour, I beg your pardon and I am giving you this gift. ये लोग प्लेट में सजा के दे देते थे, ये खुश हो जाते थे हमारे के राजा महाराजा, बस। और फिर कहते थे आइए इंग्लैंड चलिए, तो हमारे यहाँ के राजकुमार जाते थे इंग्लैंड और दो ठो ब्याह लाते थे वहां से।
बड़ी विचित्र समस्या थी, तो हम एक कहां दिखा पाए? नहीं तो ये मुट्ठी भर लोगों को जब चाहो तब कूट काट करके भगा सकते थे हम, लेकिन हमारे यहां वो थॉट प्रोसेस ही डेवलप नहीं किया गया। है ऐसा कि नहीं है? हमें एकता की आज भी जरूरत है। We need united by Indian, not by caste. हमको इंडियन होने के नाते यूनाइटेड होना है, कास्ट बेसिस पे यूनाइटेड की जरूरत नहीं है हमको। है ऐसा कि नहीं है? हमको रीजन बेसिस पे यूनाइटेड नहीं होना चाहिए, हमको पैन इंडिया बेसिस पे यूनाइटेड होना चाहिए। हमको लैंग्वेज बेसिस पे नहीं होना चाहिए, हमको इंडिया बेसिस पे होना चाहिए। हमको सबको, सब भाषाएं अलग अलग हैं, हम मजाक उड़ा लेते हैं कई बार, होता है कि नहीं होता है? तो ये नहीं होना चाहिए। ये हमारी इन सब चीजों से पता लगता था हमारी गलतियां कहां हैं। वो यहां आ रहे हैं, यहां पे छा रहे हैं, और हम उनको छाते हुए देख रहे हैं, अपनी छाती कूट रहे हैं। यही हो रहा है, हम उनको नहीं कूट पा रहे हैं। यदि मान लो वहां पर कोई उस समय एक ऐसी लीडरशिप होती जो सबको खड़ा कर देती, आओ मत सोचो हम किस जाति के हैं, मत सोचो हम किस क्षेत्र के हैं, ये जितने आए इनको हम निकाल देंगे। ऐसा तो था नहीं कि हमारे बंदूकें नहीं थी, तलवार नहीं थे, और तुम्हारे पास बंदूक होती, तोपें होती, लेकिन यदि हमारे पास एक के बदले, जो गुरु गोविंद सिंह ने कहा था ना कि सवा लाख से एक लड़ाऊं ते गोविंद सिंह नाम कहा हूं, तो हम कह रहे हैं हमारे सवा लाख उनके एक पे भिड़ते ना तो निपट जाते हो, जबकि हमारे अंदर तो ताकत थी कि सवा लाख से एक अकेला लड़ने को तैयार था। तो हमारी गलतियां हैं जिसको हम हमेशा कहते हैं, जो परेशानी है।